नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
विदेश मंत्री एस जयशंकर ने कहा कि 2020 में गलवान में हुई हिंसा के बाद से भारत और चीन के बीच संबंध असामान्य स्थिति में है। इतना ही नहीं, एस जयशंकर ने कहा कि बार-बार रिश्ते तोड़ने वाले देश के साथ सामान्य होने की कोशिश करना बहुत कठिन है। उन्होंने कहा कि दुनिया के दो सबसे बड़े देशों के बीच इस तरह का तनाव हो तो इसका असर हर किसी पर पड़ेगा। विदेश मंत्री जयशंकर ने यह बात काउंसिल ऑन फॉरेन रिलेशन में भारत चीन संबंधों को लेकर पूछे गए एक सवाल के जवाब में कही। उन्होंने कहा, आप जानते हैं, चीन के साथ व्यवहार करने का आनंद यह है कि वो आपको कभी नहीं बताते कि वे ऐसा क्यों करते हैं, इसलिए आप अक्सर इसका पता लगाने की कोशिश करते हैं और ये हमेशा होता है, वहाँ कुछ अस्पष्टता बनी रहती है। जयशंकर ने कहा, ऐसे देश के साथ सामान्य होने की कोशिश करना बहुत कठिन है जिसने समझौते तोड़े और जिसने वो किया जो करता रहा है। इसलिए यदि आप पिछले तीन सालों को देखें तो ये एक बहुत ही असामान्य स्थिति है। उन्होंने कहा, संपर्क बाधित हो गए हैं, यात्राएं नहीं हो रही, हमारे बीच निश्चित रूप से उच्च स्तर का सैन्य तनाव है। इससे भारत में चीन के प्रति धारणा पर भी असर पड़ा है। जयशंकर ने कहा, इसलिए मुझे लगता है कि वहाँ एक तात्कालिक मुद्दा और साथ ही एक मध्यम अवधि का मुद्दा भी है। संभवतः मध्यम अवधि के मुद्दे से भी लंबा। विदेश मंत्री ने दिल्ली और बीजिंग के बीच संबंधों पर एक ऐतिहासिक परिप्रेक्ष्य का जिक्र किया और कहा कि ये कभी आसान नहीं रहा। उन्होंने कहा, हमारे बीच उन्नीस सौ बासठ में युद्ध हुआ, उसके बाद सैन्य घटनाएं हुई, लेकिन उन्नीस सौ पचहत्तर के बाद सीमा पर कभी भी युद्ध में मौत नहीं हुई। उन्नीस सौ पचहत्तर आखिरी बार था। उन्नीस सौ अट्ठासी में जब तत्कालीन प्रधानमंत्री राजीव गांधी चीन गए तो भारत ने संबंधों को अधिक सामान्य बनाया। जयशंकर ने आगे कहा कि उन्नीस सौ तिरानवे और उन्नीस सौ छियानवे में भारत ने सीमा को स्थिर करने के लिए चीन के साथ दो समझौते किए जो विवादित थे, उन्हें लेकर बातचीत चल रही है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।